सो हेलो दोस्तों, welcome to my channel. मेरा नाम बीरू और मैं बताने वाला हूँ कि अगर आपको एडिटिंग ऐप चाहिए तो आपके लिए वीडियो ये बहुत ही शानदार होने वाली है। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे ताकि हमारी आने वाली सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो आज हम बताने वाले हैं कि अगर आपके बगल में कोई भी ऑब्जेक्ट आ रहा है, कोई भी जीव आ रहा है, कोई भी इंसान आ रहा है, या फिर कोई भी लकड़ी की चीज़ हो, या फिर आपको कुछ लिखा ही क्यों ना हो, उसको आप हटाना चाहते हैं तो ये जो ऐप हम बताने वाले हैं ये आपके लिए बहुत ही शानदार है। अगर आप पीछे के बैकग्राउंड को भी हटाना चाहते हैं वो भी आपके लिए बहुत सही है। अगर आप ए आई अवतार अपना लगाना चाहते हैं तो उसमें भी आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। उसमें भी, उस ऐप में भी ये जो हम बताने वाले हैं ये सब चीज़ें आराम से मिल जाएगी। तो आज हम बताने वाले हैं कि रीटच ऐप, रीटच ऐप का यूज़ करके आप अपने ऑब्जेक्ट को हटा सकते हैं, आप अपना बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं और साथ ही साथ अपना ए आई अवतार भी आराम से लगा सकते हैं, ठीक है। तो चलते हैं स्क्रीन की तरफ और बताते हैं कि उसको कैसे यूज़ किया जाता है और उस ऐप में क्या-क्या आपका फीचर्स होने वाला है। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहें, कोई भी पार्ट उसका मिस ना करें। चलते हैं स्क्रीन की तरफ और बताते हैं कि उसको कैसे यूज़ किया जाता है। So let's start.
So hello दोस्तों, आगे अपने मोबाइल स्क्रीन पर सबसे पहले चलते हैं पिक रिटच। पिक रिटच आपको आसानी से ही मिल जाएगा अपने प्ले स्टोर ऐप में, ठीक है। इसमें आपको हम दिखा देते हैं ए आई अवतार है, उसके बाद रिमूव बैकग्राउंड है, रिमूव ऑब्जेक्ट है, ठीक है। आप किसी भी ऑब्जेक्ट को रिमूव करना चाहते हैं यहाँ से अलाउ कर देते हैं, तो यहाँ से हम इसको सिलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ से हम सिलेक्ट कर लेते हैं, जैसे कि ये हमने ये फ़ोटो सिलेक्ट कर ली है। ये फ़ोटो सिलेक्ट करने के बाद हमारे पास है ये, इसको हम थोड़ा जूम करेंगे, ठीक है। जूम करने के बाद ये ए आई रिमूवर, ठीक है, ए आई रिमूवर है। जैसे जहाँ जहाँ सिलेक्ट करेंगे वहाँ वहाँ से इसको कट कर लेते हैं, इसको भी कट करते हैं। तो ये जहाँ हम सिलेक्ट करेंगे रिमूव, अब ये रिमूव हो रहा है, ठीक है। देख लेते हैं उसका removing, magic A I is erasing, अब ये उसको रिमूव कर रहा है, ठीक है। जहाँ हमने सिलेक्ट किया है उसको ही रिमूव करेगा, उसके अलावा वो ये किसी भी चीज़ को, किसी भी ऑब्जेक्ट को रिमूव नहीं करेगा, ठीक है। थोड़ा सा रिमूव करने में ये टाइम ले रहा है। इसमें देखिए ये दिया गया है, नीचे भी ऑटो, ऑटो में दिया गया है, ऑटोमेटिक ऑब्जेक्ट जो है आपका रिमूव हो जाएगा। रिमूव ऑब्जेक्ट आप यहाँ पे ब्रश के हिसाब से सिलेक्ट जो करेंगे वो हो जाएगा। लेसोज मतलब उसको, उसके अंदर का जो रहेगा वो भी रिमूव हो जाएगा। उसके बाद इरेजर से आप रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। अब इसको हम बड़ा छोटा भी कर सकते हैं साइज़ को, और ऑफसेट जो है इसका ऊपर नीचे जहाँ करना है उसको कर सकते हैं। जैसे हमने यहाँ से ये सिलेक्ट कर लिया जितना हमको सिलेक्ट करना है, ठीक है।
यहाँ से यहाँ तक सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। अब इसको सिलेक्ट करने के बाद रिमूव पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। रिमूव पे क्लिक कर देंगे। यहाँ से जो हमारा ये हमने सिलेक्ट किया है, बहुत से लोग सोचते हैं कि हमारे बैकग्राउंड में जो कोई खड़ा है या फिर और उसको ज़रूरत नहीं है उस चीज़ की, उसको सिलेक्ट करके आप आराम से रिमूव कर सकते हैं। ये देखिए रिमूव हो गया। तो इसी तरह आप रिमूव कर सकते हैं, लेकिन ये कुछ अच्छा खासा लग नहीं रहा है, ठीक है। इसको कट कर लेते हैं, डिस्कार्ड कर लेते हैं। डिस्कार्ड करने के बाद बैक आ जाएंगे, बैक करने के बाद फिर बैक आ जाएंगे। रिमूव बैकग्राउंड में बहुत आसानी से आपको समझ आ जाएगा। रिमूव बैकग्राउंड में इसमें से हम कोई फ़ोटो सिलेक्ट कर लेते हैं। ये हमने सिलेक्ट कर लिया ये, ठीक है, इसको सिलेक्ट कर लिया। ये मैनुअल है, ये ऑटोमेटिक ही रिमूव कर देता है, ठीक है, ऑटोमेटिक रिमूव कर देता है। उसके बाद जैसे इसको आप यहाँ से बड़ा भी कर सकते हैं, मैनुअल करेंगे तो जहाँ जहाँ आप सिलेक्ट करेंगे वहाँ वहाँ ये इरेज होगा, ठीक है। अब रिपेयर करना है, ठीक है, इसको हम रिपेयर कर सकते हैं। यहाँ पे लाएंगे, सॉरी इसको बैक कर लेते हैं। तो रिपेयर, रिपेयर में जो जो बाकी है उसको हम आसानी से कर सकते हैं। इसमें इरेज, रिपेयर में मान लो कि बैक आ जाते हैं रिपेयर में, यहाँ का हमको रिपेयर करना है, ठीक है। सॉरी ये थोड़ा बड़ा था, इस ऑफसेट को हम साइज़ को छोटा कर लेते हैं और यहाँ से हम इसको, ये देखिए अब ये रिपेयर हो गया, ठीक है। पहले वो कट गया था, अब यहाँ से रिपेयर हो गया। तो यहाँ से रिपेयर होने के बाद ये, ठीक है, आसानी से इसको कर सकते हैं, ठीक है। बैकग्राउंड रिमूव हो गया, डिस्कार्ड कर लेते हैं। इसके बाद सिलेक्ट फ़ोटो ए आई अवतार पे कर लेते हैं, ये आपको अच्छा खासा काम देगा। तो यहाँ पे आने के बाद आपको कोई भी एक ए आई सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ से हम इसको सिलेक्ट कर लेते हैं, गॉट it, got it पे क्लिक करेंगे। गॉट it पे क्लिक करने के बाद हमारे पास ये फ़ोटो हमने सिलेक्ट कर ली है। एक छोटी सी फ़ोटो यहाँ से कंटिन्यू कर लेंगे। कंटिन्यू करने के बाद हमको डालना है कि फीमेल है, मेल है, अदर है, जो भी आपको सेलेक्ट करना है कर लेंगे, ठीक है। जनरेट वॉच एंड एड, ठीक है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब वो जो हमने फ़ोटो सेलेक्ट की है वो जनरेट हो रहा है एआई अवतार के लिए। तो इसी तरह आप अपने एआई अवतार को देख सकते हैं कि वो कैसा दिख रहा है, ठीक है। यहाँ से थोड़ा सा ऐड आएगा, तो दोस्तों ये कुछ खास फ़ोटो आई नहीं है, ठीक है। ये देखिए ये कैसा अवतार है, बहुत ही अलग है, कुछ खास नहीं है, ठीक है। इसको हम बैक आ जाते हैं। इसी तरह से इसमें इस ऐप में ये सब खासियत दिया गया है, रिमूव ऑब्जेक्ट कर सकते हैं, रिमूव बैकग्राउंड कर सकते हैं, एआई अवतार अपना सिलेक्ट कर सकते हैं, और इसमें कुछ खास है नहीं।
सो दोस्तों हमारी आज की वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो लाइक कर दें, कमेंट कर दें, सब्सक्राइब कर दें और हमें इसी तरह सपोर्ट करते रहिए। अगर आपको और भी किसी वीडियो के ऊपर इन्फॉर्मेशन चाहिए तो हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें ताकि हम उसके ऊपर इन्फॉर्मेशन बनाकर आप तक पहुंचा सकें और इसी तरह आप अपना सपोर्ट हमको करते रहिए।